तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी पटवारी भर्ती के बारे में, जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो कि पटवारी भर्ती कब तक आएगी और जो ये नया जो है कितने पद आने वाले पटवारी में, और ये जो पटवारी का प्रस्ताव है वो कब पारित होने वाला है और कब आपका जो भर्ती प्रक्रिया है वो कब से शुरू होने वाली है, ये सब कुछ डिटेल में बात करेंगे आज इस वीडियो में। उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो देखते हैं सबसे पहले आपकी प्रदेश में 5204 पटवारियों के नए पद बनाए जाएंगे। सबसे पहली बात तो ये आपको ये पता रहना चाहिए, आप मध्य प्रदेश में रहते हो तो प्रति मंगलवार आपके मध्य प्रदेश में कैबिनेट की बैठक होती है, ठीक, भोपाल में। तो उसमें नए नए आपके जो मंजूरी प्रस्ताव होते हैं वो पारित होते हैं। तो वैसे ही आज मैं आपको बताने वाला हूँ, तो पटवारी में आपके 5204 पटवारी के जो नए पद बनाए जाएंगे वो किस प्रकार है आपके, तो आप मैं आपके पढ़ के बताता हूँ। प्रदेश में पटवारी के 5204 नए पद बनाए जाएंगे, ठीक है। उनके लिए भर्ती चरणबद्ध होगी। नगरीय निकायों में 988 नगर सर्वेक्षण वरिष्ठ पटवारी के पद सर्जित किए जाएंगे और 428 तहसीलों के लिए वर्कलोड पटवारी पद बनाए जाएंगे, ठीक है। तो आपके जो 428 है वो तहसीलों में जो पटवारी है वो बनाए जाएंगे। फिर उसके बाद है आपका राजस्व सहित अन्य विभागों से जुड़े कामों को देखते हुए पटवारी के नए पद बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिस पर अंतिम निर्णय मंगलवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट बैठक में निर्णय लिया जाएगा। तो आज है आपका मंगलवार और आज आपकी कैबिनेट बैठक होने वाली है। तो उस बैठक में आपका जो आज ये जो प्रस्ताव है पटवारी भर्ती का प्रस्ताव वो पारित होने वाला है और वो जैसे ही पास होता है तो आपकी बहुत जल्दी भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो आप जितनी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो तो उतनी बेसब्री से आपको पढ़ाई भी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आपकी जो आज कैबिनेट में यदि पास हो जाएगा, पास तो होना ही है, यदि क्या होता है पास हो जाएगा तो आपको भर्ती प्रक्रिया नहीं, नहीं करते आपको 3 से 4 महीने के अंदर देखने को मिल जाएगी। फिर आगे बात करते हैं, राजस्व विभाग के अधिकारियों ने बताया कि प्रदेश में पटवारियों के 19,020 पद स्वीकृत हैं, 22,808 पंचायतें हैं और इतने ही पटवारी हल्के में हल्क हल्के में निर्मित किए जा चुके हैं। पटवारियों का काम लगातार बढ़ता जा रहा है। लोक सेवा गारंटी कानून के तहत विभिन्न सेवाएं के लिए समय सीमा तय कर दी गई है। इसमें पटवारी की भूमिका महत्वपूर्ण है। इसे ध्यान में रखते हुए नगरीय क्षेत्रों में प्रति 50,000 की जनसंख्या पर एक सेक्टर का निर्माण करके प्रत्येक में एक नगर सर्वेक्षक की नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए आठ नाइन डबल एट पद निर्मित करना प्रस्तावित किया गया है। वहीं प्रत्येक तहसीलों में एक एक वर्कलोड पटवारी का पद बनाया जाएगा। नए पदों पर भर्ती होने पर सरकार को एक लाख चौवन करोड़ रुपए का वार्षिक अतिरिक्त वित्तीय भार आएगा।
बैठक में शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान आईटीआई में अतिथि प्रवक्ता को दस हज़ार रुपये के स्थान पर चौदह हज़ार रुपये मासिक मान्य देने की प्रस्तावना निर्णय लिए गए। ये सारी जो चीज़ें हैं ये आज कैबिनेट में प्रस्ताव में पास होने वाली है और प्रत्येक तहसील में वर्कलोड पटवारी के रहेंगे पद, सरकार पर आएगा भार। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आज कैबिनेट में प्रस्ताव पर होगा निर्णय। तो ये आज सारा चीज़ क्लियर होने वाला है। आज कैबिनेट की मीटिंग है मंगलवार को, तो उसमें आपकी पटवारी भर्ती तो पास होने वाली है और बहुत जल्द आपको देखने को मिल सकती है तीन से चार महीने के अंदर अंदर। तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहना है क्योंकि आपकी इस साल पटवारी की भर्ती फाइनली हो जाएगी। तो यही आपको बताना था। होप सो आपको चीज़ें समझ में आई होगी। चीज़ें समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।